हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम प्रश्नावली 4.5 के क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7 को सॉल्व करने वाले हैं, क्योंकि पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 4 तक को सॉल्व किया था। क्वेश्चन नंबर 5 से लेके 11 तक क्या कह रहा है, इसे ध्यान से देखेंगे। कह रहा है कि प्रश्न 5 से 11 में दिए गए प्रत्येक आव्यूहों के व्युत्क्रम जिनका अस्तित्व वो ज्ञात कीजिए। 5 से लेके 11 तक का इन प्रश्नों का आपको क्या निकालना है, इनवर्स निकालना है। कह रहा है जिसका अस्तित्व हो। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 5, 6 और 7 के सॉल्यूशन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 आपका दो गुणे दो का एक क्या है, मैट्रिक्स है, इसका ही निकालना है आपको इनवर्स। तो जैसे 5 है सेम वैसे ही दो गुणे दो का आपका क्या है, 6 है। तो ध्यान से देखेंगे, इसे मान लेंगे ए, इस मैट्रिक्स को क्या मान लिया गया है, ए है। 2 4 माइनस 2 3। तो सबसे पहले आपको याद होगा क्वेश्चन में कहा था कि यदि अस्तित्व हो तो ही इन्हें फाइंड करना है। तो अस्तित्व है क्या, है या नहीं, उसके लिए आपको क्या निकालना पड़ता है, मॉड ऑफ ए, यानी इनका डिटर्मिनेंट निकालना होता है। डिटर्मिनेंट आप निकालेंगे 2 4 माइनस 2 और क्या होगा, 3 होगा। ठीक है, अब इसे कैलकुलेट करेंगे। अगर मॉड ऑफ ए की वैल्यू 0 आ गया तो इसका अस्तित्व नहीं है, अगर मॉड ऑफ ए की वैल्यू 0 नहीं आया तो इसका अस्तित्व है, और तब जाके इसका ए का क्या निकालेंगे, इनवर्स निकालेंगे। ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, दिस इम्प्लाइज, तो दो गुणे दो का जानते हैं आप, इसका गुणा इसमें और माइनस के साथ इसका गुणा इसमें, टू थ्री जा आपका हो गया 6 और बीच में माइनस होता है, फोर टू जा माइनस एट, तो ये हो जाएगा 6 माइनस माइनस प्लस एट, यानी कि मॉड ऑफ ए की वैल्यू क्या हो जाएगा, मॉड ऑफ ए की वैल्यू हो जाएगा 14। तो जीरो नहीं आया तो लिखेंगे अतः ए इनवर्स का अस्तित्व है, अस्तित्व है। अब आपको ए इनवर्स कैलकुलेट करना है। अगर ये मॉड ऑफ ए की वैल्यू 0 आ जाता तो हमें ए इनवर्स कैलकुलेट नहीं करना होता, लिख देते ए इनवर्स का अस्तित्व नहीं है। तो यहाँ पे हम, आपको याद होगा कि इसके प्रीवियस मतलब एक्सरसाइज में हमने जब ए इनवर्स निकाला था तो वो प्रारंभिक रूपांतरण के द्वारा है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं कहा है। आपको जो मेथड यूज करना है करिए, ए इनवर्स निकालना है। तो याद कर लेंगे, ये फार्मूला मैं लिखने जा रहा हूँ। ए इनवर्स का एक फार्मूला होता है, ए इनवर्स इक्वल्स टू होता है 1 upon mod of A is equals to adjoint of A. ये फार्मूला होता है ए इनवर्स निकालने का, चाहे वो दो गुणे दो का हो चाहे तीन गुणे तीन का हो। तो ये फार्मूला अगर आपने याद कर लिया तो आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। A inverse equals to 1 upon determinant of A भी इसे बोलते हैं, क्योंकि डिटर्मिनेंट ए होता है, मॉड भी होता है, लेकिन यहाँ पे ये डिटर्मिनेंट है। क्या है, determinant. A inverse equals to 1 upon determinant of A and adjoint of A. तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए तो हम निकाल लिए, और क्या चाहिए हमें, सिर्फ सिर्फ चाहिए एडजॉइंट ऑफ ए। तो लिखेंगे यहाँ पे now आपको दो गुणे दो का मैंने डायरेक्ट बताया था एडजॉइंट ऑफ ए कैसे निकलेगा। दो गुणे दो का एडजॉइंट ऑफ ए आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली निकाल सकते हो। आप ध्यान से देखो कि जो ए की वैल्यू आप देख रहे हो यहाँ पे, इन दोनों को आपस में इंटरचेंज कर देते हैं और इन दोनों को माइनस के साथ लिख देते हैं, यानी थ्री यहाँ पे आ जाएगा, टू यहाँ आ जाएगा और इन दोनों में माइनस से क्या करते हैं, भाग देते हैं। तो ऐसा ही कुछ करने वाले हैं। यहाँ पे हो जाएगा थ्री और यहाँ पे टू, ये आपस में टू यहाँ था, थ्री यहाँ था, इंटरचेंज करिए। यहाँ पे फोर था तो माइनस फोर हो गया, यहाँ पे माइनस टू था, ये सिर्फ क्या हो जाएगा टू। ये क्या आपका आ गया एडजॉइंट ऑफ ए। तो लिखेंगे therefore, therefore A inverse equals to one upon mod of A, ये है फोर्टीन आपका, और एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू हमने निकाल लिया थ्री टू, और यहाँ पे आपका क्या हो गया माइनस फोर और टू। यही चाहेंगे तो आप छोड़ दीजिए आंसर, चाहे वन बाई फोर्टीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इस मेथड से कितनी आसानी से आप ए इनवर्स निकाल सकते हैं। ऐसे ही सेम आपको क्वेश्चन सिक्स को सॉल्व करना minus one minus three five two, और कमेंट सेक्शन में सॉल्व करके बताना है कि ए इनवर्स का क्या वैल्यू आया और आसान है या ये मेथड नहीं। ठीक है, हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पे जो कि तीन गुणे तीन का एक matrix है। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके स्क्रीन पे है। आप देख सकते हो कि ये तीन गुणे तीन का एक क्या है, matrix है। एकदम आराम के साथ इसे ए मान लेंगे कि ये मान लेंगे कि एक आव्यूह है वन जीरो जीरो टू टू और फिर क्या है जीरो थ्री फोर और है फाइव आपका। ठीक है, तो सबसे पहले डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लेते हैं और देखते हैं कि इसका अस्तित्व है या नहीं। तो डिटर्मिनेंट ऑफ वन जीरो जीरो इस तरीके से लिखना पड़ता है, थ्री फोर और क्या हो जाएगा फाइव। किसी रो या किसी कॉलम के अनुसार तोड़ते हैं, लेकिन देखते हैं कि जिसमें जीरो ज़्यादा होता है, तो पहली स्तंभ में आप देख रहे हैं जीरो ज़्यादा है, तो इसी के अकॉर्डिंग तोड़ेंगे। वन लेंगे तो वन जब लेंगे तो ये आपका स्तंभ और ये पंक्ति छूटेगा, तो बचेगा टू फोर जीरो फाइव। क्या बचेगा टू फोर जीरो फाइव। आगे लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि जीरो लेंगे तो आगे कुछ भी आएगा जीरो, जीरो आएगा, आगे कुछ भी लेंगे हो जाएगा जीरो। तो वन टू फाइव जाइए हो गया टेन, और जीरो का फोर में करोगे तो जीरो, यानी ये कितना आ गया टेन। तो यानी कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू कितना आ गया टेन आ गया। और आपको पता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू जब टेन आ गया तो ये पॉसिबल है कि इसे हम क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि जीरो तो आया नहीं है। तो लिखेंगे अतः, क्या लिखेंगे, अतः ए इनवर्स का अस्तित्व है।
ए इनवर्स का अस्तित्व है। एक बार फिर मैं फार्मूला लिख रहा हूँ। आप जानते हो ए इनवर्स निकालने का शॉर्टकट जो फार्मूला होता है one upon determinant of A and adjoint of A, यानी कि आपको क्या कैलकुलेट करना है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए तो आपने निकाल लिया है, आपको क्या निकालना है, आपको सिर्फ निकालना है एडजॉइंट ऑफ ए। तो हम निकालते हैं एडजॉइंट ऑफ ए और फिर ए इनवर्स कैलकुलेट करते हैं। तो आप जानते हैं एडजॉइंट ऑफ ए निकालने के लिए आपको हर एक एलिमेंट का सहखंड निकालना पड़ेगा, ठीक है। एडजॉइंट को हम सहखंडज बोलते हैं और, और इस सारे एलिमेंट का सहखंड को रो या को कॉलम में बदलने को ही हम क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं एडजॉइंट ऑफ ए। तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, ए वन वन चाहिए, फिर चाहिए ए वन टू, और फिर चाहिए आपका ए वन थ्री, फिर यहाँ पे A two one, A two two और फिर ए टू थ्री, ठीक है। और आपको क्या चाहिए, ए थ्री वन चाहिए, ए थ्री टू चाहिए और ए थ्री थ्री चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि टोटल नाइन एलिमेंट है तो सभी एलिमेंट का सहखंड निकालते हैं, उसी सहखंड को रो को कॉलम में बदलने को हम कहते हैं, अ, सहखंडज और उसे एडजॉइंट ऑफ ए लिखते हैं, ठीक है। तो फार्मूला ए आई जे का मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। ए आई जे का फार्मूला होता है minus I to the power, मतलब minus one to the power I plus J और एम आई जे। तो यहाँ इसको कैलकुलेट करना ही नहीं होता है। अब देखेंगे आई प्लस जे की वैल्यू सम है तो पॉजिटिव लेंगे, देखिए वन प्लस वन तो minus one to the power two यानी कि पॉजिटिव, ये प्लस होगा, और यानी कि ये दो, इन दोनों का सम आई प्लस जे का सम अगर इवेन है, सम है तो उसे हम कहेंगे पॉजिटिव होगा। ये देखिए भी सम है माइनस होगा, तीन एक चार प्लस हो जाएगा, दो एक तीन तो ये क्या है विषम है तो माइनस होगा, दो दो चार आपका क्या होगा ये प्लस होगा, दो तीन पाँच माइनस हो जाएगा, तीन एक चार ये आपका तीन एक चार यानी कि ये प्लस होगा, तीन दो पाँच माइनस और तीन तीन छः ये आपका क्या हो जाएगा प्लस। अब सिर्फ आपको क्या निकालना है, एम आई जे कैलकुलेट करना होता है, ठीक है। और एम आई जे कैलकुलेट करने का मतलब क्या होता है, जैसे अभी इसका निकालना है, वन का निकालना है, A one one, A one one का एम आई जे मतलब एम आई जे को क्या बोलते हैं, उपसारणिक बोलते हैं। ए जो ए वन वन का मतलब ए आई जे का एम आई जे यानी ये जो एलिमेंट है इसका एम आई जे उपसारणिक होता है। क्या होता है, उपसारणिक होता है। और इसी का जब हम ए आई जे लिखते हैं तो ये क्या होता है, सहखंड होता है। और सहखंड का फार्मूला ये है minus one to the power I plus J और एम आई जे, ठीक है। तो ये वाला पार्ट तो मैंने पहले ही प्लस माइनस बता दिया, खत्म हो गया। तो इस रो को छोड़ते हैं और इस कॉलम के छोड़ते हैं, क्या बचेगा टू फोर जीरो फाइव। क्या बचा आपका टू फोर जीरो फाइव, ठीक है।
तो यहाँ पे कुछ ऐसे ही लिखेंगे टू फोर जीरो फाइव, तो टू फाइव ज़ा टेन, जीरो का फोर में करेंगे जीरो, यानी क्या आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा टेन। तो इस तरीके से कई वीडियो में मैं ये सारा चीज़ निकालने के लिए आपको बता चुका हूँ। तो इसको बाकी A one two A one three क्या आएगा मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, आप इसी मेथड से क्या करना है आपको प्रूव कर लेना है। तो चलिए ध्यान से देखते हैं क्या क्या आ रहा है। अगर एम ए वन टू की बात करें, ए वन टू आपका आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है, तो माइनस जीरो लिखिए या जीरो लिखिए। ए वन थ्री आपका आ जाएगा, ए भी ज़ीरो आएगा। फिर ए टू वन की बात करें तो ए टू वन आपका माइनस का टेन आएगा, ए टू टू आ जाएगा आपका फाइव, ए टू थ्री आ जाएगा ज़ीरो, और ए थ्री वन आपका टू आ जा रहा है, और ए थ्री थ्री जो आपका थ्री टू है, थ्री टू की वैल्यू माइनस फोर है, और थ्री थ्री की वैल्यू आपका क्या आ जाएगा, ये आपका टू आ जाएगा, ठीक है, ये निकाल चुके हैं। तो बस यही तो चाहिए। तो लिखेंगे therefore adjoint of A, adjoint of A row को कॉलम में बदलना होता है। कैसे लिखेंगे, A one one, A one two और ए टू वन, ए ये क्या हो जाएगा टू और वन, ए टू टू और ए टू थ्री, फिर A three one, A three two और यहाँ पे ए थ्री थ्री। अब सारे वैल्यूज को पुट कर देंगे यहीं पे और आ जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और इसको डायरेक्ट लिख लेते हैं कि एडजॉइंट ऑफ ए क्या आया। तो चूंकि हमें अब यहाँ से ए इनवर्स फाइंड करना था और हम पहले ही बता चुके हैं A inverse equal to one होता है one upon determinant of A into adjoint of A. तो ए इनवर्स इक्वल्स टू आपका यही है, क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है, यही आपका आंसर आएगा। क्यों? क्योंकि डिटर्मिनेंट ऑफ ए की वैल्यू टेन है और एडजॉइंट ऑफ ए की वैल्यू ये आपने कैलकुलेट कर चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं इस मेथड से कितनी आसानी से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो आई होप आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।